Welcome to my YouTube channel dear viewers. बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट्स किए थे, मैसेजेस की थी कि सर हमें राइटिंग स्किल्स करा दीजिए इंग्लिश में। तो ग्रामर और राइटिंग स्किल्स हम अगले कुछ वीडियोस में कंप्लीट कर देंगे आपको, और आपका जो इंग्लिश का मॉडल पेपर है वो भी सॉल्व कर देंगे। तो सबसे पहले आज हम जो चीज़ डिस्कस करेंगे वो है राइटिंग अ नोटिस। नोटिस कैसे आप लिखोगे और ये नोटिस होता क्या है। सबसे पहली चीज़ जो है वो नोटिस क्या होता है। नोटिस एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन होती है, इंफॉर्मेशन होती है किसी होने वाले इवेंट के बारे में। यानी अगले कुछ दिनों में या अगले आने वाले किसी दिन में, कुछ दिनों में कोई प्रोग्राम होने वाला है, कोई इवेंट होने वाला है आपके स्कूल में, कहीं पे भी, तो आपको क्या करना है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देनी है लोगों को, लोगों को लिख के इंफॉर्मेशन डिस्प्ले करनी है, दिखानी है कहीं पे, ताकि ये नोटिस पढ़ के लोगों को पता चले कि क्या होने वाला है, कहाँ होने वाला है, कब होने वाला है, किस तरह होने वाला है। ये इंपॉर्टेंट डिटेल्स है नोटिस में, ये अहम चीज़ है। नोटिस में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो है वो होनी चाहिए। इसका जो कैप्शन होना चाहिए, आई कैचिंग होना चाहिए, जिसमें हेडिंग होती है उसे वो बिल्कुल अट्रैक्टिव होना चाहिए। इसके अलावा इसमें इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो हैं वो ये हैं कि कौन ऑर्गेनाइज कर रहा है इवेंट को, इसमें सिग्नेचर होना चाहिए, name and designation of the person जिसने नोटिस इशू की है उसका होना चाहिए। बॉडी में सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स जो है वो होनी चाहिए, short and up to, to the point होनी चाहिए। अगर हम नोटिस का जो बॉडी है उसकी बात करें तो नोटिस सबसे पहले आपको याद रखना है एक बॉक्स में होती है। तो मैं यहाँ पे फ़ोन को यहाँ पे इस तरह इसको करेंगे, ये आप याद रखो कि ये नोटिस का फॉर्मेट है, ठीक है। नोटिस किस में रखी जाती है, एक बॉक्स में। अहम चीज़ नोटिस के लिए जो अहम चीज़ है वो ज़रूरी है कि एक बॉक्स हो। लेकिन याद रखना जब आप नोटिस लिख रहे हो, आप आंसर शीट पे पहले ऊपर वाली लाइन ड्रा करोगे स्केल से, अच्छे से, खूबसूरत तरीके से, फिर ये वाली लाइन ड्रा करोगे, फिर ये वाली लाइन ड्रा करोगे, नीचे से आप क्लोज नहीं करोगे, क्योंकि अगर नोटिस थोड़ा सा ज़्यादा लाइन्स में आ गई तो क्या करोगे फिर, फिर तो गलत हो गया ना। आप यहाँ पे पहले ये वाली लाइन ड्रा करोगे, फिर ये वाली लाइन ड्रा करोगे, फिर ये वाली लाइन ड्रा करोगे, और जहाँ नोटिस खत्म होगी वहाँ पे फिर ये वाली लाइन जो है वो आप ड्रा कर दोगे। ये चीज़ आप याद रखोगे। और यहाँ पे क्या करना है, नोटिस आप नए पेज पे शुरू करोगे, क्योंकि अगर आपने बीच में लिखा तो हो सकता है कि अगर आपने आधे पेज से शुरू किया तो आखिर तक अगर नहीं हुई कंप्लीट, फिर क्या करोगे, दूसरे पेज पे आप जा नहीं सकते क्योंकि बॉक्स में बनाना है। ये चीज़ें जो है इनका ख्याल रखना ज़रूरी है। तो बॉक्स बनाना नोटिस के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पहली बात। दूसरी बात, सबसे ऊपर क्या लिखना होता है, स्कूल नेम या नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। जिस जहां जो इंस्टीट्यूशन ये नोटिस इशू कर रहा है उस इंस्टीट्यूशन का नाम ऊपर लिखना है। अगर स्कूल में ये नोटिस इशू हो रही है तो स्कूल का नाम लिखेंगे, ठीक है। अगर हॉस्पिटल की तरफ से नोटिस इशू हो रही है तो हॉस्पिटल का नाम लिखेंगे।
कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है जिसका, जिसकी तरफ से नोटिस इशू हो रही है उसका नाम यहाँ पे लिखेंगे। लेकिन जनरली, आ, क्लास 10th में स्कूल की तरफ से नोटिस इशू होती है तो ऊपर स्कूल का नाम लिखते हैं। उसके बाद हम सीधा लिखते हैं नोटिस, ठीक है, या आप कैपिटल में भी लिख सकते हो, स्मॉल में भी लिख सकते हो, सीधा लिखना होता है नोटिस, ठीक है। नोटिस की जगह नोटिस ही लिखना होता है और कुछ नहीं लिखना होता है। और इसके बाद यहाँ पे डेट, डेट कौन सा डेट, जिस दिन आप नोटिस जो है वो इशू कर रहे हो। चलो आज सेकेंड मार्च है, सेकेंड मार्च 2023, आप किसी भी तरह 2/3/2023 भी लिख सकते हो, सेकेंड मार्च 2023 भी लिख सकते हो, जिस तरह आप डेट लिखो कोई मसला नहीं है, लेकिन यहाँ पे डेट लिखना है, ठीक है। बेहतर रहता है day day month month year year format में। तो ये जब आपने यहाँ पे डेट लिखा तो फिर आप हर किसी के बाद आप एक एक लाइन छोड़ोगे, जैसे स्कूल आपका नाम लिखा, फिर एक लाइन छोड़ी, नोटिस लिखेंगे, फिर एक लाइन छोड़ी, डेट लिखेंगे, फिर एक लाइन छोड़ी, हेडिंग लिखेंगे। हेडिंग में आप लिखोगे कि क्या होने वाला है। अगर, अ, अगर आपके स्कूल में एनुअल डे मनाया जाना, एनुअल डे मनाया जा रहा है, उसकी नोटिस है, तो आप लिखोगे सेलिब्रेशन ऑफ एनुअल डे, ठीक है, सेलिब्रेशन ऑफ एनुअल डे, या जो भी प्रोग्राम मनाया जा रहा है वो आप यहाँ पे लिखोगे, ठीक है। ये पूरा, ये जो हेडिंग है ये लंबा सेंटेंस नहीं होना चाहिए, ये एक फ्रेज सी होनी चाहिए, दो चार वर्ड्स होने चाहिए, अट्रैक्टिव और बहुत अच्छे टू द पॉइंट होने चाहिए, ठीक है। अच्छा, फिर बॉडी, बॉडी में आप सारी चीज़ें डिटेल से लिखोगे, भाई क्या होने वाला है, कब होने वाला है, कहाँ होने वाला है, ठीक है, अ, इसमें कौन-कौन आ सकता है, किसको आना है, ये कब तक आना है, और सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसमें होनी चाहिए, डेट्स वेट्स मेंशन होनी चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। इसमें वो लेंथ ही हमें डिटेल नहीं लिखनी है, कुछ अपना ही नहीं डालना है। जनरली आपको वहाँ से एक लेटर दी गई होती है, जो उस लेटर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है चीज़ें हैं वो यहाँ पे डालनी है, ठीक है। अननेसेसरी इंफॉर्मेशन, एडिशनल इंफॉर्मेशन कोई ज़रूरत नहीं है इसमें डालने की, क्योंकि वर्ड लिमिट का आपको ख्याल रखना है। अगर आपने वर्ड लिमिट एक्सीड किया, अगर आपको 50 वर्ड्स में नोटिस लिखनी है, आप चलो 51, 52, 53, 55 पे भी चले, चले जाओगे, कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर आपने 60 से ज़्यादा टच किया तो आपके मार्क्स कट सकते हैं। अच्छा, इसमें आप लास्ट डेट भी लिख सकते हो, कब तक, अगर, अगर इसमें आपको फार्म वार्म भरने हैं तो कब तक भर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप इसमें मेंशन करोगे। डेट, लास्ट डेट एटसेट्रा अगर है तो वो आप मेंशन कर सकते हो। और यहाँ पे क्या करना है, फिर लाइन छोड़ के आप सिग्नेचर लिखोगे। सिग्नेचर मतलब नाम लिख सकते हो आप, ये कौन नोटिस कौन इशू कर रहा है। जनरली क्या होता है, वहीं से क्वेश्चन में दिया गया होता है आपका नाम संजय है और आप आ, किसी स्कूल के प्रिंसिपल हो, आप नोटिस इशू करो। अगर आपको ये बोला गया कि आपका नाम संजय है तो आप यहाँ पे संजय लिखोगे, संजय दत्त फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अगर आपको लिखा गया है कि आप, अ, किसी स्कूल के प्रिंसिपल हो, आप लिखोगे प्रिंसिपल और उस स्कूल का नाम, ठीक है, डिजिग्नेशन प्रिंसिपल और उस स्कूल का नाम आप लिखोगे अगर वहीं से मेंशनड है। अगर नहीं है तो आप अपने स्कूल का नाम लिख सकते हो, ठीक है।
अच्छा, <clears throat> अब हम क्या करेंगे, अब हम सॉल्व करेंगे वो नोटिस जो आपको एग्जाम में आई थी, ठीक है, मतलब मॉडल पेपर में आई थी। मॉडल पेपर में देखो ये क्वेश्चन आया है इस तरह, write a notice to be put uh, for students on the uh, school notice board, uh, write the notice in not more than 50 words. 50 words में आपको क्या करना है, नोटिस लिखनी है, इंपॉर्टेंट डिटेल्स इसमें लिखनी है ताकि स्टूडेंट्स जो है कंट्रीब्यूट करें जनरसली। तो कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन नहीं देनी है। तीन मार्क्स है इसके, तीन मार्क्स इसके फॉर्मेट के होते हैं, फॉर्मेट इसमें अहम है। देखो <clears throat> यहाँ पे पहले लेटर दी गई है, लेटर लिखी है the cancer society of Kashmir 407 Tulsi Bagh Srinagar की तरफ से ये लेटर आई है। पहले आपको ये लेटर पूरी से पढ़नी है क्योंकि आपको एग्जाम में लेटर ही आएगी, लेटर में से आपको नोटिस निकालनी है। लेटर किसको लिखी गई है, कब लिखी गई है, सेकेंड मार्च 2021। किसको लिखी गई है, the principal public higher secondary school Sonwar. देखो चूंकि प्रिंसिपल को ये लेटर लिखी गई है, अब यहाँ पे नहीं बोला गया है आप कौन हो और आपका पोस्ट क्या है, इसका मतलब है कि अब प्रिंसिपल ही जो है वो नोटिस इशू करेगा। आप प्रिंसिपल को ही ये नोटिस लिखनी है, यानी आपको लिखना है as a principal, as a principal आपको ये नोटिस लिखनी है। अच्छा, और एज प्रिंसिपल किसका, public higher secondary school Sonwar का। ये चीज़ आप क्लियर क्लियरली माइंड में रखो। आप ये नोट इसमें क्या लिखा है उन्होंने लेटर में कि कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर जो है एक चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है, ये इरेड बीमारियों को दूर करने की कोशिश करती है, जैसे कैंसर है और हेमोफिलिया है, ऐसी बीमारियों से लड़ने की लोगों को हेल्प कर रही है, लड़ने में हेल्प कर रही है, और ये गरीब लोगों को मदद कर रही है जो इन बीमारियों से जूझ रहे हैं, और ये फ्री मेडिकल एडवाइस और मेडिसिन लोगों को दे रही है। अब चूंकि ये एक चैरिटेबल है, कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, इसलिए अब क्या करना है, अब आपको इसके लिए पैसे जमा करने हैं। बच्चों से कहिएगा कि वो पैसे जमा करें, इसके लिए फंड दें, और वो पेरेंट्स से भी पैसे मांग सकती हैं। ये इस लेटर में सब कुछ लिखा है। आ, और ये ए के साहनी जो डॉक्टर है उसने ये लेटर लिखी थी। अब हमें क्या करना है, इसी लेटर को नोटिस बनानी है। अब चूंकि प्रिंसिपल को लेटर लिखी गई, प्रिंसिपल को स्टूडेंट्स को नोटिस देनी है, स्टूडेंट्स के लिए नोटिस लिखनी है। अब हम इसी तरह ये नोटिस लिखेंगे। और सबसे पहले हमने क्या किया है, आप देखो हमने बॉक्स बनाया है, बॉक्स अहम है, ठीक है। तो बॉक्स के बगैर आपकी नोटिस तो है बेकार है बिल्कुल। तो बॉक्स के बाद आप क्या करोगे, सबसे ऊपर नाम लिखोगे स्कूल का। स्कूल का नाम क्या आया है, public higher secondary school Sonwar, क्योंकि वहीं से आया ना, किस स्कूल को ये लिखी गई है letter, public higher secondary school Sonwar, उसी स्कूल का हम नाम लिखेंगे, ठीक है। और दूसरा क्या हमने लिखा, नोटिस। फिर हमने थोड़ा सा स्पेस छोड़ा, यहाँ पे लिखा डेट सेकेंड मार्च 2023, ठीक है, इस दिन नोटिस इशू की जा रही है। और फिर हेडिंग क्या हमने लिखा, contributions for cancer society of Kashmir, यानी कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर जो है उसके लिए कंट्रीब्यूशंस चाहिए। या आप लिख सकते हो डोनेशंस लिख सकते हो, जो भी आप चाहो, फंड लिख सकते हो। तो कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर के लिए डोनेशंस या कंट्रीब्यूशन चाहिए। फिर हमने क्या लिखा इसमें से, हमने लिखा द ये बॉडी है अब, ठीक है, ये बॉडी है, इसमें हमने क्या लिखा, the cancer society of Kashmir is a charitable trust, उसी से थोड़ा कॉपी किया है, ट्रस्ट <clears throat> उसी में से लेटर में से ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप कॉपी करोगे। Working for eradication of some diseases, cancer and haemophilia, the society is meant especially for those who are extremely poor. All the students are requested to contribute heartily for the said organization. Students may also collect donations from their parents and submit to the office. Contributions can be made from 3rd March to 15 March 2023. तो ये मैंने डेट यहाँ पे लिखा है, हालांकि ये डेट वहाँ पे मेंशन नहीं था। आप चाहो तो इसको अच्छे से स्किप कर सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, ये नहीं भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे फिर हमने सिग्नेचर लिखा, सिग्नेचर मतलब हमने नाम लिखा, इरफान अहमद, मेरे फ्रेंड का नाम है इरफान अहमद, आ, तो उसका हमने नाम लिखा। जैसे आप अपना नाम लिखो कि जो भी आपका नाम है, अगर वहीं से आया है क्वेश्चन में कि आप संजय दत्त हो या संजय हो, तो आप यहाँ पे संजय ही लिखोगे, ठीक, आपका नाम जो भी है ठीक है। लेकिन अगर आपको क्वेश्चन में ही आया है आपका नाम क्या है, तो आपको वही नाम लिखना है जो क्वेश्चन में आया है। और डिजिग्नेशन तो वहीं से आई है, आप प्रिंसिपल हो पब्लिक हायर सेकेंडरी स्कूल सोनवार के। तो ये नोटिस हमने इस तरह इशू की। लास्ट पे हमने डिजिग्नेशन और जो है एक तो हमने अपना डिजिग्नेशन लिखा, ये डिजिग्नेशन है सारा, डिजिग्नेशन प्रिंसिपल हो किस स्कूल के, हायर सेकेंडरी स्कूल सोनवार के। तो हो गया ये वाला नोटिस आपका कंप्लीट। अब आप कुछ चीज़ें और याद रखो कि और भी, जैसे ये फॉर्मेट मैंने दिखाया था, ये भी एक फॉर्मेट है, ठीक है, ये सेम है, कुछ भी कोई भी मसला नहीं है। जैसे यहाँ पे भी एक और, और है, इसको भी हमने किया है। बट आप यही याद रखो कि, कि सबसे अहम चीज़ नोटिस जो है, इसमें सबसे अहम चीज़ क्या होता है, सबसे अहम चीज़ इसमें एक तो बॉक्स होता है जो आपको खुद करना है, एक तो बॉक्स होता है, दूसरा ऊपर स्कूल का नाम है, उसके नीचे नोटिस है, यहाँ डेट है, यहाँ हेडिंग है। बॉडी क्या करोगे, आपको टेंशन होगी कि बॉडी में क्या लिखेंगे। बॉडी में आप लेटर से ही कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स कॉपी करके यहाँ पे लिख दोगे और लास्ट पे अपना नाम लिखोगे और अपनी डेजिग्नेशन लिखोगे, तो आपके तीन मार्क्स गारंटीड हैं, ठीक है। बॉडी का टेंशन आपको नहीं लेना है, वहीं से कॉपी करके थोड़ा तोड़ मरोड़ के आप लिख सकते हो। तो यहाँ पे ये चीज़ें जो है, बाकी चीज़ें ये ज़्यादा अहम है, मार्क्स इसी के हैं। आई आई होप कि आपको ये जो नोटिस वाला कंसेप्ट है ये क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट वीडियो अगर आपको चाहिए लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक्स।